हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इस अभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सुसाई जो इधर उधर देख रही होती है तो उसे भी टॉय वाली मशीन नजर आ जाती है, जिसे देखकर वो जोशु को याद करते हुए कॉइन्स डालकर अपना लक ट्राई करने लगती है। इतने में पीछे से मिंग भी आ जाता है। मिंग भी आकर दूसरी वाली पर अपना लक ट्राई करने लगता है। जैसे ही एक टॉय उसके पास आ जाता है उतने में सैंगजी से भी एक टॉय निकल आता है, पर जो मिंग ने उसके लिए टॉय निकाला था वो उसे देने लगता है। तो देखता है कि उसके पास तो टॉय आ चुका है, तो कहता है कि ये मैं ही रख लेता हूँ। और फिर दोनों जब वापस अपने कैंपस आ जाते हैं, इतने में वहाँ पर सैंगजी की फ्रेंड्स आ जाती हैं। वो उसे कहने लगते हैं कि कल रात हमने हैप्पी न्यू ईयर के लिए एक जगह पर जाना है, तो सैंगचो ने मना कर देते कि वहाँ पर काफी रश होगा। और जैसे ही नेक्स्ट डे आता है तो तीनों तैयार होने लगती है और वांग जो बहुत अच्छा तैयार होकर आती क्योंकि उसने ग्लासेस भी उतार दिए थे, उसे तो सब देख कर देखती रह जाते और कहने लगती है कि तुम बहुत प्यारी लग रही हो, लगता है तुम मेरा अगेंस्ट आना चाहती हो। पर सैंगसी को तीनों इतना बुला रही होती है कि हमारे साथ आ जाओ, पर सैंगसी उन्हें मना कर देती कि नहीं जाना, मैंने रात में भी मैंने कहा था। तो फिर वो तीनों ही नीचे आ जाते हैं, जहाँ पर दोनों लड़की उनका वेट कर रहे होते हैं। एक तो निंग का बॉयफ्रेंड होता है और दूसरा मिंग, जो पूछने लगता है कि सेंसी क्या नहीं आई, तो वो कहते हैं कि नहीं वो नहीं आई। अब यहाँ से मिंग का तो मूड ऑफ हो जाता है और सेंगची जो बाहर से अपने लिए नूडल्स वगैरह ले आई थी, इतने में उसे जोशु की कॉल आती है। उसे कहने लगता है कि मेरी कंपनी वाले एक डिनर करवा रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि फैमिली को लाना है तो मैं तुम्हें अपनी फैमिली बनाकर लेकर जाऊंगी। सेंगची दिल में सोचती है कि मैं तुम्हारी फैमिली तो नहीं हूँ, उसको जाने के लिए हाँ तो नहीं करती, पर उससे पूछने लगता है कि तुम क्या कहीं बाहर नहीं गई, तो वो कहती है कि नहीं मैं अपनी दोस्तों के साथ नहीं गई। तो फिर वो कहने लगता है कि अच्छा अगर तुम्हें क्राउड से कोई मसला है ना तो हम दोनों एक जगह पर बैठकर डिनर कर लेंगे जहाँ पर सिर्फ तुम और मैं होंगे। अभी भी सैंगची नहीं मारी होती तो वो उसे कहने लगता है कि तुमने मुझे पहले डिनर करवाना था ना, तो अब वही करवाने के लिए मुझे आ जाओ। अब ये बात सुनते ही सैंगची मान जाती है, कहने लगती है कि अच्छा मैं चेंज करती हूँ। और फिर वो दोनों एक जगह पर बैठ कर खाने लगते हैं, जहाँ पर वो सैंगची से कहने लगता है कि ये तुम्हारी तरफ से ट्रीट नहीं बल्कि ये ट्रीट मेरी तरफ से है, क्योंकि हॉस्पिटल में मैंने तुम्हें टीज किया था ना, उसके लिए मैं तुमसे सॉरी करता हूँ। तो सैंगची कहने लगती है कि वो तो रात की बात कही। तो इतने में वहाँ पर जैंग भी अपनी फ्रेंड के साथ आ जाती है। जैंग वहाँ जोशु को देखते साथ ही उसे कहने लगती है कि तुम मेरे मैसेजेस का रिप्लाई क्यों नहीं दे रहे थे, तुम मेरी कॉल क्यों नहीं अटेंड कर रहे थे। तो वो भी कह देता है कि तुम्हारा मेरा कोई राब्ता नहीं है। अब ये सुनते ही वो पानी का ग्लास पकड़कर जोशु के ऊपर फेंक देते हैं। अब ये तो सैंगची से बर्दाश्त नहीं होता, वो भी पानी उसके ऊपर फेंक देते हैं और वो कहने लगती है कि तुम होती कौन हो। इसी तरह जैंग कोई और चीजें भी उठाकर फेंकने वाली होती है तो जल्दी से सैंगची को बचाने के लिए जोशु आगे आ जाता है और सिक्योरिटी भी जैंग को वहाँ से ले जाती है और सैंगची कुछ नहीं देखती, बस जोशु को पकड़कर वहाँ से बाहर ले आती है। और बाहर आने के बाद पहले तो उसे कोट देती है, वो कोट पहन लेता है और फिर उसका फेस साफ करने लगते है और ठंड से बचाने के लिए वो ही ऊपर दे देती है। ये तो बस जोशु से देखी ही जा रहा होता है। और फिर वो उससे पूछने लगती है कि वो लड़की कौन थी, जिस पर जोशु कहता है कि वो वो लड़की है जो मेरे लिए जरा इम्पोर्टेंट नहीं है और वैसे भी डैड की वजह से मैं इसे जानता हूँ। जिस पर सैंगचू से बताने लगती है कि इसका और मेरा सामना अब एक दफा पहले भी हुआ हुआ है, जब मैं तुम्हारे घर पर तुम्हारी चीजें लेने के लिए गई थी। अब जल्दी से जोशु से पूछने लगता है कि तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं। फिर सैंगची कहती है कि अगर उसका लिंक तुम्हारे डैड से है तो तुम्हारा उसका कोई ताल्लुक नहीं, मतलब तुम उससे ना बोली हो।
अब ये सुनने के बाद तो जाशु खुश हो जाता है कि किसी को तो मेरी केयर है। सैंगची जाशु के फेस की तरफ देखते हुए नोट करते हैं कि उसके फेस पर भी थोड़ी चोट आई हुई है। ये देखते साथ ही वो जल्दी से उस पर मेडिसिन लगाने लगते हैं। ये देखकर जाशु तो उसे बस देखता ही रह जाता है कि इसे मेरी कितनी फिक्र है। और इतने में वहाँ पर स्नो भी स्टार्ट हो जाती है। स्नो को तो देखकर सैंगची बहुत ही खुश हो रही होती है। जाशु भी उसके सर पर हाथ लगाने ही वाला होता है तो सैंगची पीछे मुड़कर उसे देखने लगती है और फिर जल्दी से स्नो को एंजॉय करते हुए विश करने लगती है। और वो विश भी जाशु के बारे में करती है कि हमेशा ये खुश रहे। और जब अपनी विश कर लेती है तो जाशु को देखकर कहने लगती है कि क्या तुमने विश नहीं करनी, तुम्हें पता है ना जब सीजन की पहली स्नो हो तो उसमें विश करनी चाहिए। जिस पर जाशु से बताने लगता है कि इस सिटी में बहुत ही कम स्नो होती है, पहले एक दफा तब हुई थी जब मैं फर्स्ट ईयर में था और उसके बाद आज हुई है। ये सुनते ही सैंगची कहने लगती है कि क्या मतलब मैं लकी हूँ, तो वो भी पीछे से कह देता है कि मैं भी लकी हूँ जो मैं ये स्नो तुम्हारे साथ देख पाया हूँ। अब ये बात सुनने के बाद तो सैंगची उसे देखने लगते है और जाशु भी जल्दी से अपनी विश करने लगता है, जिसमें वो कहता है कि सैंगची हमेशा इसी तरह खुश रहे। और दूसरी तरफ हमें बाकी मिंग वांग वगैरह दिखाए जाते हैं जो स्नो को देखते साथ ही अपनी विश करने लगते हैं, जिसमें वांग तो मिंग के लिए विश करती है। मिंग से भी जाकर पूछने लगती है कि तुमने क्या विश की, तो वह कहने लगता है कि जिसको मैं लाइक करता हूँ उसके लिए विश की, साथ ये भी कि अगर उसने जो भी विश की है वो विश भी उसकी पूरी हो जाए। और जाशु दिखाया जाता है जो अपने घर की तरफ वापस आ रहा होता है, तभी वहाँ पर उसका जियांग वेट कर रही होती है। जैसे ही वो आता है जियांग उससे कहने लगती कि मुझे माफ कर दो, अपनी फ्रेंड को भी कहना कि मुझे माफ कर दे, पता नहीं मुझे क्या हो गया था। पर जाशु तो उसकी बात ही नहीं सुन रहा होता। वो कहने लगती कि तुम मुझे ऐसे कैसे छोड़ सकते हो, तो वो कहता है कि जितने मैंने पैसे वापस देने थे ना मैंने दे दिए। पर वो कहने लगती है कि तुम्हारे डैड ने मेरे डैड का मर्डर किया है तो उसके लिए इतना तो नहीं होगा, और तुम्हें तो अपनी मॉम का प्रॉमिस भी भूल गया। अब इस प्रॉमिस की बात के बाद वो उसे धक्के देकर किसी तरह अपने घर में आ जाता है और आकर मुँह हाथ धो रहा होता है तो उसे फ्लैशबैक में वही वाला प्रॉमिस याद आता है जिसमें इसकी मॉम और ये आकर इनसे सॉरी वगैरह कर रही थी, पर जियांग और ना उसकी मॉम इन्हें माफ करने के लिए राजी थी। वो तो इन्हें धक्के देकर घर से निकाल रही होती है और जियांग से भी इसकी मॉम माफी मांगने लगती है और कहने लगती है कि आज से तुम्हारा और तुम्हारी मॉम का ख्याल हम रखेंगे, हमें चाहे अपना घर ना बेचना पड़े, हम सारे पैसे तुम लोगों के वापस कर देंगे जो कोर्ट ने हमें देने को कहा है। और फिर दिखाया जाता है जब जाशु हाई स्कूल में होता था तो वो उसको एक सॉरी का नोट लिखकर उसकी टेबल पर रखने के लिए जाता है। इतने में वहाँ पर जियांग आ जाती है और उसे साइड पर करके बैठ तो जाती है पर उसका नोट भी नहीं पढ़ती सॉरी वाला, और वहाँ से उठकर चली जाती। पीछे वाले बच्चे बातें करने लगते हैं कि तुम्हें पता है जियांग के डैड की डेथ हो गई है और उसके डैड को मारने वाला कोई और नहीं बल्कि जाशु के डैड है, मतलब ये एक कातिल का बेटा है। अब ये सब बातें सुनकर जाशु को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता और प्रेजेंट में मुंह धोने के बाद अपनी मॉम की पिक को देखकर कहने लगता है कि मॉम मुझे माफ कर दें, और साथ में सैंगची की भी पिक होती है उसे भी देखने लगता है। इतने में फायरवर्क्स स्टार्ट हो जाते हैं तो वो भी फायरवर्क्स को देखने के लिए चला जाता है और दूसरी तरफ सैंगची वो भी इन्हीं फायरवर्क्स को देख रही होती है और जाशु को मैसेज करती है कि तुम क्या कर रहे हो, मैं तो फायरवर्क्स को देख रही हूँ। तो वो भी आगे से पिक भेज देता है, कहने लगता है कि हाँ मैं भी वही देख रहा हूँ। और फिर सैंगची के बारे में सोचते सोचते उसका कॉन्टेक्ट नेम भी चेंज करने लगता है पर पता नहीं क्यों नहीं चेंज करता। और जब रूम में आकर बैठता तो उसके फ्रेंड की कॉल आ जाती है जो उसे बताता है कि मैं शादी करने वाला हूँ। पर जाशु कहता है कि मैं इस बात से सैड हूँ कि तुमने कहा था हम दोनों ही सिंगल रहेंगे पर तुमने तो ये कसम ही तोड़ दी। तो वो कहता है कि मैं तो मजाक किया था, मुझे क्या पता था कि तुम इस बात पर यकीन कर लोगे।
और क्या तुम्हें ऐसी कोई नहीं मिली जिसे तुम लाइक करते हो। अब ये बात सुनते ही जोशु तो सैंगची के बारे में सोचने लगता है। तो उसका फ्रेंड कहने लगता है कि तुम थोड़ी देर के लिए चुप हुए थे, इसका मतलब तुम किसी को लाइक करते हो। पर वो उसे कहने लगता है कि नहीं नहीं मैं किसी को लाइक नहीं करता। और जैसे ही कॉल कट करता है तो कहने लगता है कि मैं उसके बारे में क्यों सोच रहा हूँ। और नेक्स्ट डे सैंगची दिखाई जाती है जो अपनी फ्रेंड्स के साथ आ रही होती है तो आगे से मिंगो ने कहने लगता है कि हम एक जगह पर चलते हैं, पर सैंगची कहती है कि नहीं अभी तो मैं नहीं जा सकती, मैं तो ये कैमरा अपने रिलेटिव को देने के लिए जा रही हूँ। ये कहकर वहाँ से भाग जाती है। और सैंगची जो मीटिंग में होता है उसकी जैसे ही मीटिंग खत्म होती है तो वो अपने मोबाइल को देखता है जिसमें सैंगची का मैसेज आया होता है कि मैं आ रही हूँ। और वैसे ही वो सैंगची को आगे से रिसीव करने के लिए नीचे जाने लगता है तो उसे पता लगता है कि नीचे जियांग ने भी आकर काफी तमाशा बनाया हुआ है। अब ये सुनते साथ तो उसे सैंगची की फिक्र होने लगती है, पर इतने में वो ऊपर से देखता है कि वो तो आ रही है पर उसकी कॉल नहीं अटेंड कर रही होती। वो लिफ्ट से नीचे तो आता है पर देखता है कि आगे तो जियांग है तो यहाँ से बाहर नहीं जा सकता, तो दूसरे वाले दरवाजे से बाहर निकल कर देखने लगता है कि सैंगची कहाँ पर है। इतने में वहाँ पर सैंगची आ जाती है, उसे लेकर दूसरी साइड पर चला जाता है और कहने लगता है कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम आ रही हो। तो वो कहती है कि मैंने मैसेज किया था। तो फिर वो बताने लगता है कि मैं मीटिंग में था तो मैंने तुम्हारा मैसेज नहीं देखा, पर इस तरह ना तो मेरे घर आया करो ना ही मेरी कंपनी में। अब सैंगची को तो पता नहीं होता कि वो जियांग की वजह से कह रहा है। सैंगची तो इस बात के बाद काफी सैड हो जाती है और फिर उसे वही वाला कैमरा देने लगती है जो उसके लिए गिफ्ट लेकर आई थी और कहने लगती है कि अगर तुम्हें अभी भी वो लड़की हरास करती है ना, तुम ये कैमरा अपने घर के बाहर लगा देना और इसको मोबाइल से कनेक्ट करने के बाद तुम मोबाइल से हर टाइम देख सकते हो और यहाँ तक कि तुम पुलिस को भी इन्फॉर्म कर सकते हो। तो जोशु उसे thanks कहने लगता है और कहता है कि हम खाने के लिए चलें, पर सैंगची को तो उसकी पिछली बात का गुस्सा होता है। वो इसी बात पर कहती है कि नहीं मुझे क्लास लेनी है तो मुझे यहाँ से जाना होगा। ये कहकर वो वहाँ से भाग जाती है। वापस जाते हुए भी वो उसी के बारे में सोची होती कि उसने मुझे ऐसा क्यों बोला। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।